हेलो फ्रेंड्स, आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ आपके अपने channel legal help in Hindi में। दोस्तों, अपने पिछले वीडियो में हमने जाना था कि एक अच्छा वकील कैसा होना चाहिए और एक वकील को अपॉइंट करते समय किन किन बातों का ध्यान रखना चाहिए। आज की इस वीडियो में हम जानेंगे कि अगर आप वकील हैं या फिर वकील बनने की तैयारी कर रहे हैं तो आपको अपनी ड्यूटीज़ के बारे में पता होना चाहिए। कहने का मतलब ये है कि वकीलों के क्या कर्तव्य होते हैं, कोर्ट में उन्हें किस तरह से प्रेजेंट होना चाहिए, कोर्ट की कार्रवाई में किस तरह से काम करना चाहिए और कोर्ट की गरिमा को बनाए रखने के लिए उन्हें किन किन बातों का ध्यान रखना चाहिए। सबको जानेंगे तो वीडियो को बीच में स्किप मत करिएगा और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए, साथ में ऑल नोटिफिकेशन बटन को ऑन रखिए ताकि जब भी मैं कोई नई वीडियो अपलोड करूं आप उससे अपडेट होते रहें। और जानकारी अच्छी लगे तो आप इसे लाइक और शेयर भी ज़रूर करिएगा। बात हो रही है एक अच्छे वकील की या फिर यूँ कहिए कि वकीलों की ड्यूटीज़ के बारे में। वकीलों का कर्तव्य होता है कि वो किसी भी मामले में अपने क्लाइंट की ओर से किसी भी तरह की मिथ्या या किसी भी तरह के गलत डॉक्यूमेंट को कोर्ट में पेश न करें। वकीलों की ये ड्यूटी होती है कि वो अपने कानूनी व्यवसाय के साथ साथ कोई भी ऐसा व्यवसाय ना करें जिससे कि कानूनी पेशे पर प्रतिकूल प्रभाव पड़े, क्योंकि कानूनी पेशे के अलावा अगर वो किसी और पेशे से जुड़ जाते हैं तो वो अपने कानूनी व्यवसाय के साथ न्याय नहीं कर पाते, उसे पूरा टाइम नहीं दे पाते। इसलिए पूरी तरह से उन्हें अपने काम के लिए समर्पित होना चाहिए। उनका ये कर्तव्य होता है कि वो अपने क्लाइंट के मामले की पैरवी समय से करें, उसमें अनावश्यक देरी ना करें। ऐसा करने से न्याय प्रक्रिया में अनावश्यक बाधा पड़ती है और मुकदमे के निपटारे में देरी भी होती है। कोई भी डॉक्यूमेंट कोर्ट में पेश करने से पहले उनका ये कर्तव्य होता है कि वो टाइपिस्ट द्वारा की गई गलतियाँ उसमें निकालें या फिर ना रह जाएं, क्योंकि अगर टाइपशुदा गलतियाँ होती हैं तो उन्हें सुधारने का पूरी रिस्पॉन्सिबिलिटी एक वकील पर होती है। कि वकीलों से ये आशा की जाती है कि वो बार और बेंच के बीच हमेशा ही एक मधुर संबंध बनाए रखें। वे ऐसा कोई भी काम न करें जिससे बार और बेंच के बीच संबंधों में दरार पड़े। एक वकील को ऐसे किसी भी मामले की पैरवी नहीं करना चाहिए जिसमें उसका ही आर्थिक हित जुड़ा हो। वकील को किसी भी ऐसे केस में नहीं पड़ना चाहिए, ना ही ऐसे मामले में पेश होना चाहिए जिसमें कि ये विश्वास करने का कारण हो कि वो एक गवाह बन सकता है। अगर वो किसी केस में गवाह के रूप में उपस्थित होता है तो उसे वकील के रूप में नहीं जाना चाहिए, इससे उसके क्लाइंट के हितों पर उल्टा असर पड़ सकता है।
एक अच्छे वकील से ये आशा की जाती है कि वो अपने क्लाइंट के मामले को या फिर उसकी प्राइवेट बातों को किसी दूसरे व्यक्ति के सामने नहीं करेगा, उसे पूरी तरह से गोपनीय रखेगा और अनावश्यक या फिर झूठी मुकदमेबाजी को बढ़ावा भी नहीं देगा। वकीलों को अपने व्यवसाय के प्रति पूरी तरह से समर्पित रहने के साथ साथ हमेशा सतर्क और सचेत रहना चाहिए। वकीलों का ये दायित्व भी होता है कि वो अनुचित और अनावश्यक हड़ताल पर न जाएं और नियमित रूप से कोर्ट में उपस्थित रहें। कोर्ट को बहिष्कार करना व्यवसाय आचार संहिता के खिलाफ है, इसलिए वकीलों को ऐसी प्रवृत्ति से बचना चाहिए। इसके साथ ही एक अच्छे वकील से ये भी उम्मीद की जाती है कि वो केवल अपने ही मामले की पैरवी करेगा, दूसरे वकीलों के मामले में किसी भी तरह की हस्तक्षेप नहीं करेगा और ना ही उसमें पैरवी करने लगेगा। ये कानून व्यवसाय की गरिमा और साख बनाए रखने के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। वकीलों की ये भी ड्यूटी है कि वो अपने क्लाइंट के विश्वास को हमेशा बनाए रखें, विरोधी पार्टी के साथ किसी तरह की बातचीत न रखें, ना ही विरोधी पार्टी को किसी तरह की कानूनी सलाह दें। एक प्रोफेशनल वकील को कोर्ट में समय पर उपस्थित होना चाहिए और वकीलों को कोर्ट रूम में शांतिपूर्वक बैठकर अपने मामले की सुनवाई के लिए नंबर आने तक इंतज़ार भी करना चाहिए और बार-बार कोर्ट को अपना मामला पहले लेने के लिए नहीं कहना चाहिए। वकीलों को चाहिए कि वो कोर्ट में हमेशा ही सभ्य और संसदीय भाषा का ही प्रयोग करें और गवाहों से बयान या बहस करते समय बहुत ज़्यादा उत्तेजित ना हों। और सबसे लास्ट में ये कि वकीलों का ये कर्तव्य बनता है कि वो न्यायिक अधिकारियों, न्यायिक आदेशों, निर्णय और डिक्रियों पर अनावश्यक टिप्पणी ना करें। कंक्लूजन में हम कह सकते हैं कि एक वकील न्याय प्रशासन में महत्वपूर्ण स्थान रखता है, इसलिए उसे विधि व्यवसाय में सफलता प्राप्त करने के लिए इन सभी बातों को ध्यान में रखना चाहिए जो उसे कर्तव्यनिष्ठ, ईमानदार और निपुण बनाती हैं। इसलिए एक वकील को अपने कर्तव्यों का पालन ईमानदारी से करना चाहिए और उसे कोई भी ऐसा काम नहीं करना चाहिए जिससे कि कानूनी पेशे की गरिमा पर प्रतिकूल प्रभाव पड़े। तो दोस्तों, ये थी जानकारी ड्यूटीज़ ऑफ एडवोकेट्स के बारे में। I hope कि ये जानकारी आपको पसंद आई होगी। वीडियो अच्छा लगा है तो आप इसे लाइक और शेयर जरूर करिए। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, ऑल नोटिफिकेशन बटन को हमेशा ऑन रखिए ताकि जब भी कोई नई वीडियो आए तो आप उससे अपडेट हो जाएं।